गरीब लोगों को फ्री राशन, फ्री वैक्सीनेशन, ये जो सारे काम मोदी साहब ने किए हैं, हमें विश्वास है जब भी यहाँ इलेक्शन होंगे लोग एक बार फिर Development ke naam par BJP को वोट देंगे और BJP की जीत होगी।
मन की बात पहला ऐसा कार्यक्रम है जो जिसे खुद प्रधानमंत्री जो है वो लोगों की बात सुन रहे हैं। जम्मू कश्मीर के भी काफ़ी लोगों ने अपनी बात जो है वो प्रधानमंत्री तक रखी है, पर आप ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ़ हैं। आज भी जम्मू कश्मीर में कई ऐसे मुद्दे हैं जो उनके शायद कान तक नहीं पहुंचे हैं या फिर पूरे नहीं हो पाए हैं, उस पर आप क्या कहें?
देखिए, आज आप देखो जम्मू कश्मीर के अंदर जो Development हो रही, जो हाईवेज बन रहे हैं, एक्सप्रेस हाईवेज बन रहे हैं, रिंग रोड्स बन रही हैं, फ्लाईओवर्स बन रहे हैं, गांव-गांव में सड़कें, स्कूल, हॉस्पिटल, मेडिकल कॉलेज, यहाँ सांबा में एम्स, कश्मीर के अवंतीपुरा में एम्स, जम्मू तथा कश्मीर के गांव-गांव में, शहर-शहर में जो Development हो रही है, ये सब मोदी साहब की देन, समाधान किया जाए।
विकास कार्य जम्मू कश्मीर में जोरों से है, पर जम्मू कश्मीर बेरोजगारी के दर पर तीसरे नंबर पर आता है। सर, इसे किस तरह सवाल करना चाहेंगे?
देखिए,
2019 के चुनाव जो हैं वो विकास कर, विकास के मुद्दे पर लड़े गए थे, एम्प्लॉयमेंट के मुद्दे पर लड़े गए थे। एक बार फिर जो है वो जम्मू कश्मीर में चुनाव हो सकते हैं। इस बार भाजपा कौन से मुद्दों को लेकर चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी? भाजपा की ओर से प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं।
जो मोदी साहब
रविंद्र रैना जी, प्रधानमंत्री के जो कार्यक्रम है मन की बात, इसको 100 एपिसोड्स जो हैं वो पूरे होने वाले हैं, इसको लेकर आप क्या कहें?
हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब मन की बात के माध्यम से पूरे देश के जनमानस की आवाज़ को मन की बात के माध्यम से जो कार्यक्रम हर महीने के आखिरी रविवार 11 बजे होता है, उस कार्यक्रम के माध्यम से वो जनमानस की आवाज़ को सारी दुनिया और देश के सामने प्रस्तुत करते हैं। पहली बार 3 अक्टूबर 2014 को विजयदशमी के दिन मोदी साहब ने मन की बात कार्यक्रम शुरू किया था और देश भर से उनको जो सुझाव, जो प्रेरणादायी प्रसंग पत्रों के द्वारा, मेल के द्वारा जो मोदी साहब को लोग लिखकर भेजते हैं, उन पर मोदी साहब चर्चा करते हैं। तो असल में मन की बात जो कार्यक्रम है, ये देश की जनता की आवाज मोदी साहब के माध्यम से सुनी जाती है। इस बार 30 अप्रैल रविवार सुबह 11 बजे जब मोदी साहब मन की बात के कार्यक्रम में जब देशवासियों से संवाद करेंगे, तो ये उनका 100वां एपिसोड होगा मन की बात के कार्यक्रम का। ये अपने आप में एक इतिहास है।
पूरे जम्मू कश्मीर में बड़े पैमाने पर हमने इसकी तैयारियां की हैं। जम्मू रीजन में लगभग पाँच हज़ार स्थानों पर और कश्मीर में 500 स्थानों पर ये कार्यक्रम रविवार 30 अप्रैल 11 बजे ये कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, जिसमें आम जनमानस, आम लोग सामूहिक इकट्ठे बैठकर मन की बात के कार्यक्रम को सुनेंगे और मोदी जी का जो ये हंड्रेड एपिसोड होगा, ये अपने आप में एक ऐतिहासिक कार्यक्रम है।
मन की बात पहला ऐसा कार्यक्रम है जो जिसे खुद प्रधानमंत्री जो है वो लोगों की बात सुन रहे हैं। जम्मू कश्मीर के भी काफ़ी लोगों ने अपनी बात जो है वो प्रधानमंत्री तक रखी है, पर आप ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ़ हैं, आज भी जम्मू कश्मीर में कई ऐसे मुद्दे हैं जो उनके शायद कान तक नहीं पहुंचे हैं या फिर पूरे नहीं हो पाए हैं, उस पर आप क्या कहें?
देखिए, आज आप देखो जम्मू कश्मीर के अंदर जो Development हो रही है, जो हाईवेज बन रहे हैं, एक्सप्रेस हाईवेज बन रहे हैं, रिंग रोड्स बन रही हैं, फ्लाईओवर्स बन रहे हैं, गांव-गांव में सड़कें, स्कूल, हॉस्पिटल, मेडिकल कॉलेज, यहाँ सांबा में एम्स, कश्मीर के अवंतीपुरा में एम्स, जम्मू तथा कश्मीर के गांव-गांव में, शहर-शहर में जो Development हो रही है, ये सब मोदी साहब की देन है। और बहुत सारे ऐसे पुराने इश्यूज भी हैं, उनका भी समाधान कर रहे हैं। एक एक करके हर समस्या का समाधान किया जाए।
विकास कार्य जम्मू कश्मीर में जोरों से है, पर जम्मू कश्मीर बेरोजगारी के दर पर तीसरे नंबर पर आता है, सर इसे किस तरह से?
देखिए, रोजगार दो प्रकार के होते हैं, एक सरकारी नौकरी और दूसरा प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर में भी आज मोदी सरकार द्वारा अच्छे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योर्स हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, इनको बढ़ावा दिया जा रहा है। मुद्रा लोन के ज़रिए नए स्टार्टअप्स शुरू किए जा रहे हैं। तो अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी देखेंगे तो बड़े पैमाने पर जॉब्स रिक्रूटमेंट्स हो रही हैं और आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में और अच्छे तरीके से आगे ये प्रक्रिया चले, इसका प्रयास करेंगे।
जी, ज़्यादा समय ना लेते हुए एक आखिरी सवाल करना चाहेंगे। 2019 के चुनाव जो हैं वो विकास कर, विकास के मुद्दे पर लड़े गए थे, एम्प्लॉयमेंट के मुद्दे पर लड़े गए थे। एक बार फिर जो है वो जम्मू कश्मीर में चुनाव हो सकते हैं। इस बार भाजपा कौन से मुद्दों को लेकर चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी?
जो मोदी साहब ने Development के काम किए हैं, गरीब, मजदूर, किसान का जो भला किया है, Jammu Kashmir के गरीब लोग, उनके लिए जो मोदी साहब ने स्कीमें लाई, गरीबों को फ्री मकान, फ्री टॉयलेट बाथरूम्स, किसानों के खातों में छः छः हज़ार, गरीब लोगों को हज़ार हज़ार पेंशन, और सबसे बड़ी योजना आयुष्मान भारत, जिसके तहत जो गोल्डन कार्ड बनता है, अगर कोई बीमार हो, चाहे गरीब है, अमीर है, शहर का है या गांव का है, सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट काम करता है, हर एक को पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज एक साल में मोदी साहब के गोल्डन कार्ड से मिलता है। गरीब लोगों को फ्री राशन, फ्री वैक्सीनेशन, ये जो सारे काम मोदी साहब ने किए हैं, हमें विश्वास है जब भी यहाँ इलेक्शन होंगे, लोग एक बार फिर Development ke naam par BJP को वोट देंगे और BJP की जीत होगी।
चलिए, विकास कार्यों पर इस बार जो है वो भाजपा को एक बार फिर वोट मिलेंगे। भाजपा ऐसा मानती है कि इस बार चुनावी मैदान में उतरने के बाद जो है अपने किए गए कार्य जो है वो गिनवाए जाएंगे और लोग भी इस पर जो है वो वोट देंगे। आप लोग क्या कहते हैं, अपनी राय को रखिएगा कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए आप अर्ली Times. जय हिंद।